माइंड फाइब अकेडमी में मैं हूं दीपक सर आपको बताने वाला हूं सीटेड नोटिफिकेशन 2022 क्यों लेट हो रहा है कि आने वाली जो सीटेड 2022 नोटिफिकेशन है वो इसलिए लेट हो रहा है कि सिलेबर्स कुछ चेंज होने वाला है सीटेड में कुछ जो सिलेवर से वो चेंज होने वाला है और सीटेड 2022 में नाम कैसे ला सकते हैं एनी सीटेड कॉलिफाइड 90 प्लस एक आशन तरीका है 90 प्लस मर्च लाने का एक आशन तरीका है तो आप लोगों को मैं एक महत्पूर्ण जानकारी बताने वाला हूं जो लोग डीएड किये हुए हैं वो चाहते हैं कि पेपर फस्ट और पेपर सेकंड दोनों ही दें तो उनके लिए ये गलत साविक हो सकता है सीटेड डीएड वाले बंड की ही प्रिप्रेशन करें क्योंकि पेपर तो दे सकते हैं लेकिन आने वाली जो जॉब्स होगी उसमें आपको नुक्सान होगा कोई फायदा नहीं होगा उसमें डीएड मिडल क्लाथ में माने नहीं की जाती हैं इसलिए आप लोग पेपर बंड की तइयारी करें डीएड-डीएड वाले स्टुडेंड पेपर बंड की तइयारी करें लेकं वीटर बाले दोनों की कर सकते हैं बीएड बाले लेकिन डीएड बालों से यही कहना है कि वो आपनी पेपर बन की एक्जाम की जारी करें सीटेड 2022 नोटिफिकेशन आपको यह नोटिफिकेशन अक्टूवर की फर्स्ट बीक में आपको यह पहली ही सप्ता में देखने को मिल सकता है लेकिन आपको एक्जाम 101 परसेंट दिसंबर में होगा एक्जाम दिसंबर में होगा यह किलियर माल लेजिए तो आप लोग माइन फाइव अकेडमी चैनल को सब्स्वाइब कीजिए जिससे निसुलक तैयारी कराई आती है सीटर 2022 में नाम ला सकते हैं और 90 प्लस मार्च आशान तरीका है आप लोग माइन फाइव अकेडमी चैनल को सब्स्वाइब कीजिए